नमस्कार, मैं neyaz khan और आप देख रहे हैं N M F news. Karnataka चुनाव में बजरंगबली और Bajrang Dal की खूब चर्चा है। एक तरफ Bajrang Dal का नाम लेकर बजरंगबली को राजनीति में घुसाया जा रहा है, तो वहीं दूसरी तरफ बजरंगबली और Bajrang Dal को अलग-अलग बताया जा रहा है। ये मुद्दा तब से गरमाया हुआ है जब से Congress ने अपने मैनिफेस्टो में Bajrang Dal को बैन करने की घोषणा की है। Congress के इस ऐलान के बाद से ही बीजेपी Bajrang Dal को बजरंगबली से जोड़कर इसे भुना रही है। वहीं Congress का मानना है कि Bajrang Dal और बजरंगबली की कोई तुलना नहीं है। बजरंगबली पूजनीय हैं, लेकिन उनके नाम पर बनाया गया संगठन उत्पात मचाता है। खैर, ये राजनीतिक पार्टियों का कहना है, लेकिन जैसे ही Congress के इस ऐलान के बाद बीजेपी ने घेरना शुरू किया तो Congress के अंदर ही खलबली मच गई है और कई नेताओं ने पार्टी के घोषणा पत्र में Bajrang Dal पर बैन की बात पर असहमति जता दी है। वहीं अब पार्टी के अंदर ही मतभेद देख Congress यू टर्न लेती हुई नजर आ रही है, लेकिन अब क्या, अब तो तीर कमान से निकल चुका है। लेकिन फिर भी Congress इस मुद्दे को अपने तरीके से जस्टिफाई कर रही है। इसी कड़ी में Congress के वरिष्ठ नेता P Chidambaram ने कहा है कि Karnataka चुनाव घोषणा पत्र में यह नहीं कहा गया है कि संगठन पर प्रतिबंध लगाया जाएगा, केवल निर्णायक कार्रवाई का वादा किया गया है जो नफरत फैलाने वाले सभी संगठनों के लिए चेतावनी है। हालांकि P Chidambaram ने Bajrang Dal की तुलना बजरंगबली से करने पर भी सवाल उठाया है। चिदम्बरम ने भरोसा जताया कि राज्य के लोग बुद्धिमानी से सरकार चुनेंगे। उन्होंने कहा कि चुनाव स्पष्ट है क्योंकि Karnataka या तो एक उदार लोकतांत्रिक बहुवचन सहिष्णु का मॉडल बन सकता है या अंतर्मुखी बहुसंख्यकवादी असहिष्णु और प्रतिगामी राज्य बनेगा। P Chidambaram ने आगे कहा, लोकतंत्र और Karnataka के भविष्य के लिए हमें बीजेपी को Karnataka में जीतने से रोकना चाहिए। वहीं राज्य में यूनिफॉर्म सिविल कोड और नागरिकों के एन आर सी की शुरुआत के बीजेपी के वादे के बारे में पूछे जाने पर P Chidambaram ने कहा कि दोनों ऐसे मुद्दे हैं जो समाज को विभाजित करने और सामाजिक संघर्ष को बढ़ावा देने की क्षमता रखते हैं। आपको बता दें कि Bajrang Dal की चंडीगढ़ इकाई ने Congress के घोषणा पत्र को लेकर पार्टी को मानहानि का नोटिस भी भेजा है और यह नोटिस Congress अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे के खिलाफ भेजा गया है। भेजे गए नोटिस में कहा गया है कि Congress ने Bajrang Dal के खिलाफ अपमानजनक बयान दिया है, इसकी तुलना पी एफ आई जैसे प्रतिबंधित आतंकवादी संगठन से की है। तो इस तरह से Congress Bajrang Dal के मुद्दे पर पूरी तरह से घिरी हुई है और अपने ही नेताओं के विरोध का सामना कर रही है। अब देखना होगा कि Congress इस चक्रव्यूह से खुद को निकाल पाती है या फिर उसके लिए ये चुनावी घोषणा पत्र काल साबित होता है। वैसे आपको क्या लगता है, आप भी कमेंट करके जरूर बताएं।